Hello everyone, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फंगल इन्फेक्शन क्या होते हैं, किस वजह से होते हैं, इसके लक्षण क्या होते हैं, इसको डायग्नोस किस तरह से करते हैं और फंगल इन्फेक्शन की Treatment क्या होती है। इन सब बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। आमतौर पर Fungus ये शब्द और Fungus के बारे में हम सब लोग जानते ही हैं। तो कुछ ऐसे भी Fungus होते हैं जो ह्यूमन बॉडी को भी अफेक्ट करते हैं, जैसे कि पिछले वीडियो में हमने बात की बात की थी म्यूकोरमाइकोसिस के बारे में। तो म्यूकोरमाइकोसिस भी एक Fungus के वजह से होने वाली ही बीमारी थी, जिसको कि हम ब्लैक Fungus ऐसे भी बोलते हैं। तो जो Fungus हमारे स्किन को अफेक्ट करता है, उस Fungus के वजह से स्किन के ऊपर स्किन इन्फेक्शन बन जाते हैं। तो इन्हीं स्किन इन्फेक्शन को हम फंगल इन्फेक्शन ऐसे भी बोलते हैं। तो इन शॉर्ट जो स्किन इन्फेक्शन Fungus के वजह से होते हैं उनको हम फंगल स्किन इन्फेक्शन ऐसे बोलते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि फंगल स्किन इन्फेक्शन के क्या-क्या लक्षण होते हैं इसके बारे में। तो स्किन के ऊपर सबसे पहले तो इरिटेशन होना, रेडनेस होना, ईचिंग होना, इसके साथ साथ उस पेशेंट को अफेक्टेड एरिया में स्वेलिंग होना, उसके बाद वहाँ पर ब्लिस्टर्स का बन जाना, वहाँ पर स्केली स्किन बन जाना, मतलब स्किन के ऊपर स्केल्स जैसा स्ट्रक्चर बन जाना। तो ये कुछ पर्टिकुलर लक्षण है जो कि फंगल स्किन इन्फेक्शन के पेशेंट में देखे जाते हैं। फंगल स्किन इन्फेक्शन मोस्टली चार प्रकार के होते हैं। इसके अंदर जो सबसे पहला होता है एथलेट्स फुट, जो कि मोस्टली पैरों के ऊपर देखा जाता है। पैर के जो पैर के जो उंगलियां होते हैं उनके अंदर जो फंगल स्किन इन्फेक्शन होता है इसको हम एथलेट्स फुट ऐसे बोलते हैं, जो कि एक फंगल इन्फेक्शन होता है। उसके बाद जो होता है होता है जॉक ईच, मतलब कि जो इनर थाइज के ऊपर या फिर इंटीमेट एरियाज में जो फंगल स्किन इन्फेक्शन होता है उसको जॉक ईच ऐसे बोलते हैं। इसके बाद होता है रिंग वर्म इन्फेक्शन, जो कि आमतौर पर जो मोटे लोग होते हैं जिनकी बहुत ज़्यादा बॉडी वेट जिनका ज़्यादा होता है, उनके जो स्किन फोल्ड्स बने होते हैं उन स्किन स्किन फोल्ड्स के अंदर जो फंगल इन्फेक्शन बन जाता है उसको हम रिंग वर्म इन्फेक्शन ऐसे भी बोलते हैं। इसके बाद जो लास्टली होता है वो होता है ईस्ट इन्फेक्शन, जो कि मोस्टली आर्मपिट्स में देखा जाता है। तो इस तरह से athlete's foot, jock itch, ring worm और ईस्ट इन्फेक्शन, ये कुछ मेन इन्फेक्शन है जो कि मेनली देखे जाने वाले चार तरह के फंगल स्किन इन्फेक्शन है। तो अब हम बात करेंगे इस तरह के फंगल स्किन इन्फेक्शन के कॉन्टेजियसनेस के बारे में, मतलब कि इस तरह का फंगल इन्फेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को किस तरह से फैल सकता है और उसके क्या चांसेस होते हैं। तो फंगल स्किन इन्फेक्शन पहली बात तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है। पहले तो फैलता है डायरेक्ट स्किन कॉन्टैक्ट की वजह से, और दूसरा जो फैलता है वो होता है इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट की वजह से। तो सबसे पहले बात करते हैं डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के बारे में। तो अगर आपके किसी बॉडी पार्ट के ऊपर फंगल स्किन इन्फेक्शन हुआ है और अगर वो बॉडी पार्ट किसी दूसरे व्यक्ति के डायरेक्ट स्किन के कॉन्टैक्ट में आता है तो उसके वजह से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फंगल स्किन इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो सकता है। इसके बाद जो दूसरा तरीका होता है वो होता है इनडायरेक्ट मेथड, मतलब कि जिस व्यक्ति को फंगल स्किन इन्फेक्शन हुआ है उस व्यक्ति ने इस्तेमाल किए हुए कपड़े अगर कोई दूसरा व्यक्ति बिना ठीक से साफ़ किए इस्तेमाल करता है तो इस वजह से भी उस पेशेंट में फंगल स्किन इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो सकता है। तो इस तरह से फंगल स्किन इन्फेक्शन थोड़ी बहुत मात्रा में ट्रांसमिसिबल या फिर कॉन्टेजियस होता है। तो इसके बाद बात करेंगे कि फंगल स्किन इन्फेक्शन को किस तरह से डायग्नोस किया जाता है इसके बारे में। तो डायग्नोसिस के लिए उस पेशेंट का जो अफेक्टेड बॉडी पार्ट है उसको ठीक तरह से ऑब्जर्वेशन करना पड़ता है, ठीक तरह से एग्जामिनेशन करना पड़ता है। अगर ठीक से उस अफेक्टेड बॉडी पार्ट को एग्जामिन करेंगे तो ऑब्जर्वेशन करके ही हम बता सकते हैं nine more than ninety percent cases में कि किस तरह का स्किन इन्फेक्शन है या फिर वो इन्फेक्शन फंगल है या फिर नहीं है। तो ठीक से फिजिकल एग्जामिन करना उस अफेक्टेड बॉडी पार्ट को सबसे पहला तरीका होता है। और जो दूसरा तरीका होता है वो होता है कि उस अफेक्टेड स्किन, जो अफेक्टेड बॉडी पार्ट के ऊपर जो स्किन होती है उस स्किन के स्क्रैपिंग को अंडर माइक्रोस्कोप ऑब्जर्व करना। तो ये दो मोस्टली तरीके होते हैं जो कि हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी पेशेंट में फंगल स्किन इन्फेक्शन को डायग्नोज करने के लिए। इसके बाद हम बात करेंगे फंगल स्किन इन्फेक्शन के Treatment के बारे में। तो Treatment के अंदर सबसे पहले तो उस पेशेंट को प्रिकॉशन लेनी है कि जो अफेक्टेड बॉडी पार्ट है उसको क्लीन और ड्राई रखना है हमेशा। वहाँ पर कोई भी मेल या फिर कोई भी स्वेट, कोई भी पसीना जमा नहीं होने देना है। इसके साथ साथ टाइट फिटिंग गारमेंट्स इस्तेमाल नहीं करने हैं। इसके बाद कुछ एंटी फंगल मेडिकेशंस होते हैं जो कि ओरली भी लिए जा सकते हैं, इसके साथ साथ टॉपिकल एप्लीकेशन के लिए भी दिए जा सकते हैं। अगर हम ओरल एंटी फंगल ड्रग्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर हम उस पेशेंट को फ्लूकोनाजोल दे सकते हैं, इट्राकोनाजोल दे सकते हैं, इसके बाद टर्बिनाफाइन भी दे सकते हैं। हर एक पेशेंट में इन ड्रग्स का जो डोज है, जो डोज होता है वो उस पेशेंट की उम्र और उस पेशेंट का वज़न इसके हिसाब से अलग अलग होता है और इस Treatment का ड्यूरेशन भी उस पेशेंट की सीवियरिटी के अनुसार अलग अलग हो सकता है। हम एंटी फंगल क्रीम के बारे में बात करें तो एंटी फंगल क्रीम के अंदर उस पेशेंट को क्लोट्रिमाजोल की क्रीम दी जा सकती है। इसके साथ साथ केटोकोनाजोल की क्रीम होती है, लुलिकोनाजोल की क्रीम होती है। ये कुछ क्रीम्स होती हैं जो कि एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए उस पेशेंट को दी जाती है। इसके साथ साथ उस पेशेंट को क्लोट्रिमाजोल डस्टिंग पाउडर भी दी जाती है और उस पेशेंट को इस्तेमाल के लिए केटोकोनाजोल कंटेनिंग सोप भी दिया जाता है। इस वीडियो में हमने शॉर्ट में बात की फंगल स्किन इन्फेक्शन के बारे में। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। और अगर आपको इस वीडियो से कोई नॉलेज मिले तो इस वीडियो को एक लाइक करें और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते जाते सब्सक्राइब भी करें। और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।